सबी को मेरा नमस्कार, मैं कुल्दी बिर्वाल, लक्चरर इन कॉमर्स, गौवर्मेंट सिनियर स्केंडर स्कूल कलायर्ट, टेस्टिक कैथल, आप सबका आज की ओनलाइन क्लास में स्वागत करता हूँ. आज हम बारवी कक्षा के व्यवसाई अध्यन वीशे के अंतरगत, हेंरी फ्योल के परबंद के सिधानतों के उपर चर्चा करेंगे. तो चलिए, शुरू कर लेते हैं आज की ओनलाइन क्लास. हमारे टोपिक का नाम क्या था? परबंद के सिधान. तो परबंद के सिधान शुरू करने से पहले हम एक बर यह जान लें कि परबंद का अर्थ क्या होता है? जो हम पहले पढ़ चुके हैं. इस related वीडियो इसी चैनल पर आपको मिल जाएगी. तो परबंद का क्या अर्थ होता है? परबंद एक ऐसा प्रियावरण तियार करने, इवम उसे बनाये रखने की प्रिकरिया है, जिसमें लोग समों में कारिये करते हैं, मतलब मेल जोल कर कारिये करते हैं, क्या किस सीज के लिए? चुनिन्दा लक्षें को कुशल्था से प्र इसे पढ़ देता हूं परबंद एक ऐसा प्रयावरण वातावरण त्यार करने और उसे बनाए रखने में त्यार करने तक सेमित नहीं है उसे बना कर भी रखना है जब तक कब तक हम अपने लक्षियों को जो हमने सोच रखा कुशलता वो रख प्राप्त नहीं कर लेते हैं च करने की प्रकृत है तो इसको उपर हम चलेंगे तो प्रकृत हो जाता है और बार बार कह रहा है कि पर बंद कर दिक प्रकृत है तो इसमाजाता यानिकी पहले से ही लक्षै का निरधारण करना एक योजनाए बनाना, फिर संगठन, मिल जूलकर कार्य करना, निकती करन करना, कौन किस कार्य को करेगा, निर्देशन देना, यानि कि मारकदर्शन करना और नियंतर करना, लास्ट में जाके हम उसको कंट्रोल कर लेंगे, यह सारी मिलकर जो हैं वो बातें हमारी प्रकरिया बन ज करना या फिर हम कहें तो उदेश्यों को सही परकार से प्राप्त करना तो यहां यह परभावी धंग का यह अर्थ हो जाता है फिर इसके इलावा कान से इज और पर देखी है यह हम डक्षता शब्द आगया तो इसका मतलओ क्या है कि सही डंग से नियूंतम लागत पर कारिय करना नियूंतम लागत पर हम ज्यादा दोर रखेंगे क्योंकि परभावी ढंग का मतलब ये भी हो सकता है कि बेशक अच्छा कारिय करना है बेशक चाहिए उसकी हमें उची लागत देनी पड़े लेकिन जब हम कुशलता की बात करते हैं तो पर कुशलता से कारिय करना हम उसको कहते हैं तो परभंद का अर्थ आपके बीच रहा फिर उसके बाद परभंद के सिधान्त का अर्थ जिसके उपर आज का वीडियो फोकस करेंगे परभंद के सिधान्त का अर्थ क्या रहेगा कि परभंद का सिधान्त निर्णय लेने एवं व कि इस परकार से करते चले जाना है कि तो मार्कृषन करेगा फिर परबंद के सिधान्त परबंद को विभार के लिए विस्तृत एवं समाने दिशा निर्देश होते हैं तो परबंद कोन होगे जिनकी देख रेक में वकारेक किया जाना है जो हमने उदेशा निर्धारित किया है तो उनके विवार का भी दिशा निर्देश होते हैं कि आपको किस परकार से जो है वो करमचारियों से कारिये करवाना है फिर इसके लावा क्या हो सकता है जो हमारे परसिद्व विद्वान रहे हैं विलियम बी कॉर्नेल उन्होंने क्या कहा कि परबंद के सिधान्त आधार भूत वीवरण या सरों मानने सत्ते हैं मान लिए गए हैं, सब ने मान लिए है कि जो परबंद के सिधानतों वो सत्ते हैं मतलब उन पर अगर हम चल कर कारिया करें तो हमारे कारिया के अच्छे होने के या फिर उदेश्य को पूरण होने के चांसेज जो हैं, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं क्या सरो मान लिए सत्ते हैं जो किसी कारिया या विचार का मार्क दर्शन करते हैं विचार का मतलब होगा कि मैं ऐसा सोचता हूँ कि ये कारिया इस परकार से किया जाना चाहिए तो उसका मार्क दर्शन जो है, वो हमारा करते जले जाते हैं परबंद के सिधानतों को लागू करने से पुरू, उनके लक्षन एवं प्रकर्ती को समझना पर हम आवश्यक है, तो परबंद के सिधान जब हम लागू करने जाएंगे, इंप्लिमेंट करने जाएंगे, तो उनका क्या रजल्ट निकलेगा, और वो किस परकार से हमें जाएगे, ठीक है, फिर उसके बाद परबंद के सिधानत की परकर्ती कैसे है, परकर्ती का मतलब हो जाते है, एक तरह से विचेस्ता है, मैरिट्स, गुण वगरा, उसके अंदर क्या है, किसके अंदर परबंद के सिधानत में, तो सबसे पहली परकर्ती, परबंद के सिधान सबी प्रकार के संगधनों में प्रियुक्त किए जाते हैं मतलब प्रबंद के सिधान्mens का यह नहीं कि सरफ विभसाइक किरियाहों से जोड़ले उनको हम हम गैर किरियाहों में भी कर सकते हैं छोटे business के अंदर भी वह चल सकते हैं बड़े business के अंदर वह यह कंस्के हो किसी भी परकार के वेवसाय हो, हम उसके अंदर इनको लागू कर सकते हैं, वीनिमाराण का शेतर हो, मतलब जो construction से रिलेटेड जो कारिय करते हैं, चाहे वहाँ पर हो, और चाहे फिर services से वहाँ से, जैसे के school, bank वगारा, तो वहाँ पर भी परबंद के सिदान्त अच्छे परक काते वे चले जाते हैं, तो, मार्कदर्शन का करते हैं, कर ये, फिर, परबंद के सिधान्तों का, सभी परबंदकों के अनुभव, बुद्धी-चातोरियें, एवं, शोध के दवारा ही, निर्मान किया जाता है, ऐसा नहीं है, जो मर्जी चातोरिया मतलब कितने चातोर हैं वो और शोध का मतलब होता है कि नई नई चीजे खोचना ठीक है तो उनके द्वारा जो है वो निर्मान किया होता है ऐसा ही नहीं होता कि जो मर्जी आया और इंप्लेमेंट कर दिया तो अगर हम परबंद के सिधानतों को फॉलो करते हैं तो परबंद के सिधानतों का निर्मान होता है फिर परबंद के सिधानत के अबिली पर करती क्या है परबंद के सिधानत लोचील होते हैं लोचील का पिछली वीडियो में बताया था मैं फिर से यहां पर बता देता हूं लोचील का मतलब होता है हम उसमें परिवर्तन कर सकें थ फिर परबंद के सिधानतों का लक्ष है मानविय वेवार को परभावित करना होता है तो हमारे यहां मानविय और भोतिक वेवसाई के अंदर दो चीजे चलती हैं भोतिक मशिनरी बगरा बिल्डिंग बगरा ये सारी चीजे और मानविय जो हमारे वर्कर्स हैं तो उनको परभावित करना जो है वो परबंद के सिधानतों का लक्षे होता है जो हमारे अंदर में कार्य कर रहे हैं वर्कर्स हैं अगर हमने हम उनके दिल को टच कर गए तो फिर हमारे कारिय जो हमने उनसे लेना है उसकी कुशलता में विर्दी होगी और वो खुशी-कुशी कार्य कर सकेंगे तो मानविय विवार को प्रभावीत करना जो है वो प्रबंद के सिधानतों का लक्षे होता है इसका मतलब यह भी नहीं होता कि वस्तुस्तिति या गटना से संबंदित नहीं होता हमें क्या करना होता है परबंद को क्या करना होता है भोतिक और मानवी है दोनों में तालमेल बनाकर जो है वो कारिय लेने का जो है उसको प्रियास करना होता है तो यह परबंद की प्रकरती के कुछ हैं कुछ हैं कुछ पॉइंट और इसके लावा लास्ट जो हमारा पॉइंट नहीं करेंगे, salary को बढ़ाना, wages को बढ़ाना, या employee worker की युग गिता को जब हम salary बढ़ाने की हम जब बात करेंगे, या हम बढ़ाने की इच्छा रखेंगे, या employee चाहेगा कि उसके salary बढ़े, तो मुझे क्या ध्यान में रखना हो इसमें, योग गेता को ध्यान में रखना है, उनकी वरकर्स की, अपने वेवसाई के बजट को भी ध्यान में रखना है, तो एन इस इत्सा होता है कि मैं on the sport, यह according to situationally मैं परबंद के सिधानत के अंदर जो है वो किस परकार से करें लो, जैसे मैंने आपको सेलरी वाला उधारण दिया, सिलरी बढ़ाना है, तो क्या मैं employees की योग गेता को ध्यान में रखूं, यह फिर मैं वेवसाहिक के बजट को ध्यान में रखूं, अगर बजट ठीक है तो फिर योग गेता को मैं ध्यान में रखूंग, योग गेता में भी अलग बाता आ जाएगी, मैं अनुभव को ध्या के महत्तों के हम बात करें, importance की. तो सबसे पहला, परबंद के सिधान्त संसाधनों का अनुकूलतम उप्योग करने में मदद करते हैं. मतलब जो संसाधन, जो चीज़ें वेवसाये में, उस समय मेरे पास में उपलब्द हैं, उनका मैं कितने अच्छे से प्रयोग कर सकता हूं, ये परबंद के सिधान्त हमें बदलाते हैं. फिर उसके अलावा, परबंद के सिधान्त परबंदकों की बदलते वातावरण की जरूरतों को पूरा करते हैं. जैसे कि हमने पढ़ा कि सिधान्त जो हैं, वो लोचपूरण होते हैं, कि क्या करना है, क्या छोड़ना है, जैसे कि हम अगर बात करें मालो मेरा manufacturing का विजनस है तो क्या मैं सिर्फ manufacturing पर ही concentrate करूं जो गैर मूल का रहे होंगे मेरे जैसे कि advertisement करना या retail पर चीजों को बेचना इस प्रकार के जो मेरे गैर मूल का रहे होंगे तो मैं क्या उनको छोड़ दूँ क्या दोसरी company के साथ में tie-up कर लो तो यह क्या है कि एक महतव है कि परबंद के सिदान तो परबंद को बदलते वातावरां की जुरूरतों को पूरा करते हैं मैं manufacturing का काम करता हूं तो मैं अपने आपको manufacturing तक सीमित रख लूँ और selling बगारा का का कारिया जो है advertisement का का कारिया मैं दूसरी company को जो है वो देता फिर महतव क्या है परबंद के सिदान तो वेग्यानिक नीड़ने लेने में मदद करते हैं तो वेग्यानिक का पिछले हमारे वीडियो में भी आ तो वेग्यानिक का मतलब होता है कि step to step चलना systematic way तो तरक पर ध्यान रखना है वेग्यानिक नीड़ने लेने में मदद करते हैं तो अगर विज्यानिक निर्णे के हम बात करते हैं, तो सबसे बड़ा जो मुझे प्लस पाइंट लगता है, वो यह लगता है कि मैं व्यक्तिकत द्वेश पक्षपातों से मुक्त ओकर सही निर्णे लेने में जो है वो अपने आपको शक्षम पाता हूं, क्या सही है, क्या तर व्यक्तिकत पक्षपात रूपी जो बायस जो चीज़े होते हैं, वो हावी नहीं हो पाती, जब मैं परबंद के सिधानतों को लागू करके चलता हूं, फिर इसके इलावा, परबंद के सिधानतों को अपयोग परशिक्षन, शिक्षा वे अनुसंधान के लिए किया जाता ह तो परबंद के सिधानतों को हम लागू करके उनको परबंद के सिधानतों को अच्छी परकार से जो हो उनको ट्रेनिंग देते हैं कि व्यवसाई को कैसे चलाना है, वरकर से कैसे काम लेना है, डिफरेंट सिच्वीशन में मुझे किस परकार से सिच्वीशन को हैंडल करना ह फिर शिक्षा में काम आता है जैसे कि हम अपने commerce वाली study में हम बढ़ते हैं बीकॉम में और अभी हम plus two के अंदर इसको पढ़ रहे हैं इस topic को परबंद को फिर MBA वगारा के लिए हम जो है वो शिक्षा अलग से जो है वो लेते हैं तो वहाँ पर भी हम परबंद के सिधानतों क का प्रयोग करते हैं वह अनुसंदान का मेल होता research की गई खोज में से नई नई जीज़ों को ढोंड के लिए क्या आना तो वहाँ पर भी हम परबंद के सिधानतों का प्रयोग करते हैं तो ये कुछ परबंद के सिधानतों के important महतव है ये निचोड मैं निकाल के ला रहा पाट का तकी आप कम महनत करते वे जदा चीज़े सीखने का जो है वो मदब मिले चलिए उसके बाद आ जाएगा परबंद के आधारबूत सिधानत तो हमारी आज की वीडियो जो है वो सिरफ एकी सिधानत के उपर सीमित रहेगी जो कि फ्रांस के परसिद उद्योग पती है हेंरी फ्यूल जिनका जनम 1841 में हुआ था और 1925 में इनके मिर्ति हो गई थी उन्होंने अपनी पुस्तक जर्नल एंड इंडस्ट्रिल मैनेजमेंट में परबंद के चोदा सिधानतों के बारे में जो लिखा है हमारी वीडियो इनी चोदा सिधानत के उपर आज सिमित रहने तो हेंरी फ्यूल नाम रखना है आप लोगों को जुरूर याद रखना है और 1841 से 1925 और कौन सी पुस्तक में इन्होंने लिखा यह को जरूरी चीज़े हैं जो मैंने अलग से कलर में दिखा रखी हैं यह आप लोगों को जो है वह जुरूर याद रखनी है जर्नल एंड इ दो बाते रहें सबसे पहली परबंद के सिधानतों के सूची बहुत ज़्यादव बड़ी नहीं होनी चाहिए केवल मार्क दरशन के रूप में होनी चाहिए अगर ज़्यादा बड़ी होती चली जाएगी तो हर बात को इंप्लेमेंट करने में समस्य आएगी या फिर समस्य नहीं आई तो हम उनको पूरण नहीं कर पाएंगे तो ज्यादा बड़ी सूची नहीं रखने हैं केवल और केवल मार्क दरशन के रूप में होगी वो रास्ता दिखाती हुई चले जाएगी हमारी परबंद के सिधानतों की सूची और दोसरी जो परमुख बात पर जोड़ द चले हैं और स्लडील बढ़ाने की काम आ गयी स्ल्राओ में हजार परमंद जो बढ़ाना है और हमने कढ humility गड़ अचाइगी पीजनस का चाहिए जस लाचीले हुने चाहिए जिस साल वे वसाई को कम profit हो तो उसे साब से कम थनखा बढ़ा दीजाए जिस साल जादा हो उसे साब से पिछले वाले की recovery कर दीजाए तो परबंद के सिधानत कठोर नहीं लचीले होने चाहिए तो चलिए आज हम बढ़ते हैं अपने परबंद के उन 14 सिधानतों को जो हैंरी फेल ने दिये हैं इन 14 सिधानतों को follow करते हुए हम website में सफलता प्राप्त कर सकते हैं तो सबसे पहला हमारा सिधानत है कार्य भाजन division of work इस सिधानत के अनुसार पूरे कार्य को छोटे-छोटे भागों में बाढ़ देना चाहिए तदा परतिक व्यक्ति को उसकी योग्यता और रुची के अनुसा कारिय का एक ही भाग सोपना चाहिए कि पूरे कार्य को एक जोटे-छोटे इससो में बाढ़ दो दूसरा परतिक व्यक्ति को उसकी योग्यता कि किस कारिय को कितना आच्छा कर सकता है और कितना उस कारिय को करते आनंद लेता है वो कारिय उसको सौप दो उससे क्या होगा एक तो विसेस्टी करण के लाप पराप्त होंगे हमें विसेस्टी करण का मतलब होता है कि जिस व्यक्ति को जो कारिय दिया इसकी रोची और उसकी योगेता की नोसार वो उसमें specialization प्राप्त कर लेगा उसमें महारत प्राप्त कर लेगा दूसरा करमचारियों की कारे कुछलता में बृति होगा एक तूरुची का कारिय मिलगया, दूसरा मेरी योगेता का œbuatड़िंग मिलगया अगर मैं ये चीज नहीं करता हूँ मतलब अगर मैं कारे भी भाजन नहीं करता हूँ तो सबसे पहले तो विशिस्टी करनवाला लाब मैं खो दूँगा कि करमचारी मेरा जो है जिसको मैं कारे बिना रूची का दे दिया बिना योगे तक है दे दिया, सबसे पहले तो specialization में आएगा ही नहीं, दूसरा उसकी कारे की शल्ता में भी कमी आ जाएगी, मतलब मुझे जो है वो को जोन सा कारे करना आता है, अगर मुझे उसके विपरी दूसरा कारे दे दिया, तो जो कारे मुझे आता है, वो भी मेरे को खतम होता है, चला जाएगा, तो नुक्सान हो जाएगा, फिर तो कारे भी बैसन के ये लाब हो रहा नहीं हो गया, फिर दूसरा आता है, हमारा सिध्धान्त अधिकार और उत्तरदाई तो, इस सिध्धान्त के नुसर, जब किसी व्यक्ति को कोई कारे सोपा जाता है, और उ उसे उत्तरदाई भी ढहराना चाहते हैं तो हम उसे उस कारिया से सम्भावनाएं कम हो जाएंगे फिर दूसरा मेरे उत्तरदाई तब नहीं आएगा क्या होगा अगर मानलोगों कारिया मैं सही डंग से कर नहीं पाता तो मेरे पास एक बहाना इसकी उस भी रहेगा कि मुझे वह वहली चीज तो खरीदने के अधिकार नहीं दिये गए या फिर मुझे यह वहला कारिया नहीं करने के लिए अधिकार नहीं प्राप्त किये गए थे तो इसका फाइदा क्या होगा जब हम अधिकार और उतरदाई तब फिक्स कर देते हैं एक तो लक्षय प्राप्ती में हमारे लिए सायता मिल जाती है क्योंकि इंपलाई के पास उस कारिय को परफॉर्म करने के अधिकार उसके पास होते हैं दूसरा करमचारियों के साहस में भी वृद्धी हो जाती है जब मुझे कोई कारिय सोपा जाए और मुझे ये कह दिया जाए कि आपको करना है चाहिए अगर यह बञें चीज नहीं करते हैं तो एक तो अधिकारों का गलत प्रयोग होने के जहाए जाएंगे ज्यादा लेने लगा और शुश्यादा लेंगी तो कार्याक्रशलता में कमी आने शुर हो जाएगे दूसरा करमचारियों के साहस में कमी हो जाती है मेरे धिमाग में यही रहेगी कि वह वहला कारे करने का दोदिकार मेरे पस है नहीं तो इस कारे की सफलता कैसे प्राप्त कर पाऊंगा तो इस तरह की दिमाग में बाते हैं वो आने लग जाएगे जब हम प्रयास करना चोड़ देते हैं, तो उस कारिया में सफलता के चांसिस भी खतम होने शुरू हो जाते हैं, तो प्रयास हमें करना कभी नहीं चोड़ना चाहिए, खेर अनुशाशन पर चलते हैं, जो कि हमारी लाइफ को मोल्ड करने के काम आता है, उसको इंप्रूव करन करने के लिए अनुशाशन का होना सबसे ज़्यादा, अवश्यक होता है, होगा क्या उसे? अनुशाशित संस्ता की साख लोगों की नजरों में अच्छी होती है, मतलब एक उधारन ले लिए जिए स्कूल का या कॉलेज का, जहां पर अनुशाशन संबंदित नियमों का पालन आध्यापक और बच्चे करते हुए मिलेंगे, वह अनुशाशन के साथ में कारिय करेंगे, तो फिर हमेश्य खुशलता में तो रिदी होगी ही, अगर हम यह चीज नहीं करते हैं, अनुशाशन वाली नहीं करते हैं, तो एक तो सबसे बड़ी चीज है, हमारी साख में तो गिरेगी, किसी भी स्कूल में अनुशाशन ना रहे या कॉलेज में आ रहे तो वहाँ उस शहर या गाउं में हमेशा यही तो इसी परकार की बाते होती है, कि वहाँ पर अनुशाशन नाम की तो कोई चीज है नहीं, वहाँ पर बच्चे बिगड जाएंगे, या नहीं सीख पाएंगे, कुछ भी होगा क्या, ऐ विवस्ता का ब अगला आदेश की एकता, ये भी एक बड़ा इंपोर्टेंट पॉइंट है, परते करमचारियों को एक समय पर केवल एक ही अधिकारी से आदेश प्राप्त होने चाहिए, और वहाँ करमचारी उसी अधिकारी के परती उत्तरदाई हो, मालूम मैं वरकर हूँ, और मेरे पास चार अधिकारियों के आदेश आगए, ये वला काम करना है, ये वला करना है, ये वला करना है, ये वला करना है, तो मैं किसका कारिये पहले करूँ, किस कारे को इंपोर्टेस दो, मेरा उतरदाईत हो, तो चार अधिकारियों के परती हो गया, चार कारिया मेरे पास आगए, एक घंटे का मालो समय मिल गया, एक घंटे बाद चारों आके खड़े हो गया अधिकारी, बताओ हमारा काम का है, तो मैं किस के परती, जी मैंने ये कर दिया, बाकी तीनों का काम कहां चला गया, तो उस चीज से बचने के लिए परबंद का सिधान्त, आदेश की एकता, क्या कह अधिकारी एक ही करमचारी को अधेश दे गा, तो करमचारी का भी उसके परती ही उत्तरदाइतव रहेगा, दूसरा उदेश्य प्राप्त जो हमें करने है, वह असानी रहेगी, जैसा उधारण दिया, कि चार अधिकारी ने एक करमचारी को आदेश दे दी है, तो उदेश् और दूसरा उदेश्य प्राप्ति में कठना ही आने शुरू हो जाएंगे तो यह चार हो गए उसके बाद हम पांच में पर चलते हैं निर्देश की एकता इसका भी प्राय यह है कि किर्याओं की परतेक समूं के लिए जितना समान उदेश्य हो एक ही अद्यक्ष और एक ही यो हो जाए हमें दूसरी योजना नहीं उठानी चाहिए इसका प्रोफिट क्या होगा अगर हम निर्देश की एकता कर लेते हैं तो विसस्टी करण का लाब हो जाएगा तो निर्देश जो दिये गए हैं किसी कारे को करने के लिए भाया यह इस कारे को करने के लिए होते चले जाएंगे कुछलता पराप्त करते जले जाएंगे दूसरा कुरियों में एक सबरुपता से समनवे में मदद मिलेगी समनवे का मतलब कोडिनेशन कोडिनेशन का मतलब मेल जूल कर कारे करना तो वह तो भी एक हमारा benefit होता चलाएगा अगर हम निर्देशों में एकता को फोलो नहीं करते हैं तो सबसे पहले तो विशिस्टी करन को बोल जाए कि मैं specialization करमचारियों का इंदर पैदा कर पाऊंगा क्यूंकि एक ही कारे करने के लिए आरलागलागल निर्देश आने शुरू हो ज तो वो एक समस्या उत्पन होनी चुरू हो जाएगी फिर चटा व्यक्तिगत हीत समाने हीत के अधीन होते हैं व्यक्तिगत मेरा personal से चुड़ा हुआ समाने मेरा वैवसाय से चुड़ा हुआ इस सिधानत के अनुसार संस्ता का हीत ही सरो पर ही है यानि कि समाने हीत जो सब के लिए है उसको समाने हीत कहा गया तो संस्ता का हीत सरोपरी है यदि समाने हीत वे व्यक्तिकत हीतों को प्राथमिकत करम में रखने के लिए कहा जाएगा कि किसको पहले लेना है किसको बाद में लेना है तो कुछी चीज का डाउट नहीं है मुझे सबसे पहले समाने हीतों को ही पहले स्तान पर रखना है क्यों? अगर website grow करेगा तो मेरे व्यक्तिगत हित अटोमेटिकली grow करेंगे, बढ़ेंगे चीक है? तो एक तो मानवता का पालन हो जाएगे मानवता का मतलब सभी के अधिकार जहां पर समान हो दूसरा, संस्ता को लाब होगा? क्योंकि हमने संस्ता को सबसे उपर फोकस रखा है, तो संस्ता को लाब होगा, तो जितना लाब उसको होगा, हमने एक उधारन लिया था, सेलरी बढ़ाने वाला, हमने लिया था, बजट कम है तो कम सेलरी बढ़ रही है, बजट ज़्यादा आ गया बजट कहां से आ रहा है, लाब कमाने से आ रहा है, ज़्यादा आ गया तो ज़्यादा सेलरी बढ़ जाएगी, तो किसका लाब कमाने से ही तो सेलरी मेरी बढ़ रही है तो लाब कब कमाएंगे, जब हम संस्ता के बारे में सेंट्रलाइज करके सोचेंगे, नहीं करते हैं कि मानवता का हनन होगा, किसी को ज़्यादा मिल रहा है, किसी को कम मिल रहा है, और दूसरा व्यक्तिगत एवं संस्तागत उदेशियों में समनवे का अभाव आजाएगा, कोडिनेशन रहेगा ही नहीं, व्यक्तिगत और संस्ता के उदेशियों के अंदर उसके बाद आता है साथमा पाइंट हमारा आता है करमचारियों का पारेशर्मिक अब बिना पारेशर्मिक एक ऐसी चीज़ होती है जो हमेशा करमचारियों के लिए मोटिवेशन का गाम करती है, मोटिवेशन क्या होता है उधसाव रदन, हमेशा जब-जब पारेश अरमिक जो करम चारियों के मिलता है, तब-थाइतों और अच्छे परकार से कारे करने का प्रयास करते हैं तो इस सिधान्त के नुसार करम चारियों को दिया जाने वाला पारेश अरमिक उचित होना चाहिए जैसी उनकी योगेता अनुपव वैसा ही उनका प्रारेशरमिक उनको मिलना चाहिए ताकि करमचारियों वे मालिकों दोनों को अधिक्तम संतुस्टी मिल सके ये भी नहों कि मालिक का नुकसान कर रहे हैं हम ज्यादा सेलरी देकर जो सेलरी बढ़ाने वाला मैंने बजट का उधान दिया और ये भी नहों कि करमचारियों को उनकी योगेता ये उनका टैलेंट के वोडिंग कम सेलरी मिल रहे हैं तो दोनों को ही हमें जो है वह सैटिस्प करमचारी वे समरपन भाव विक्षित होती है। कि अपने जिसके अंडर वह कार्य करते हैं। उनके Minsk डेडिकेटिड होकर कार्य करने लग इस सिधानत का इंप्लिमेंट नहीं करता हूं, सबसक्राइब और दूसर स्य समरवर्तन lights की दरों में व्रति हो उपर नीचे रहेगी, कभी बढ़ जाएगा, कभी घड़ जाएगा, तो यह समस्य जो है, वो मेरे अगे आ सकती है, फिर आठवा सिधान्त हम पढ़ रहे हैं, परबंद के 14 सिधान्त हम उसके 8 में सिधान्त में आ गए हैं, आप इस वीडियो को रिपीट करके जो है, वो एक उसमें केंद्रिय करण और विकेंद्रिय करण, इस सिधान्त के अनुसार अधिकारियों को चाहिए कि पूरण केंद्रिय करण और पूरण विकेंद्रिय करण को अपना है, तो केंद्रिय करण का मतलब क्या हो गया, कि जो उपर वाली पोस्ट बे बैठे हैं, मेनेजर, वी केंद्रिय करण में कहेंगे कि उपर वाला जो अधिकारी है वो तो कम रहा जाएंगे और नीचे जो अधिनस्त करमचारी है उनके पास एक से अधिक कारी आ जाएंगा हमने पढ़ा था कि एक करमचारी को उसकी योगता और रुचिक एकोडिंग अगर एक कारिय देया यह ताकि अधिकारीयों के कारिय भार में भी कमी रहेगी और कारिय जो है वो बहतर होता चला जाएगा और शिगर निर्ड़ लेने में भी उनको साहता रहेगी अगर हम नहीं कर पाते हैं यह चीज तो पूरण विकेंद्रिय करण से अधिनस्तों में कारिय भार बढ़ अगर मैं कर देता हूं तो जो अपर वाले जो थे उन में जो है वो कारिय भार अधिक बढ़ जाएगा जिससे के निर्णा लेने की शमता कम हो सकती है चलिए उसके बाद हमारा नुवा आ जाता है 105 शरंकला जिसको स्टेप्स भी आप कह सकते हैं 105 शरंकला से अभी प्राए एक उपचारिक आधिकार रेखा से उपचारिक का मतलब जहां उपचारिकता है फ्रमलेटीज निभाए जा रही हो पहले से फिक्स है कि यह कारिये यही करेगा ऐसे ऐसे कारिये चलेगा पहले इसके पास आएगा फिर इसके पास इसके पास तो ए पे खीघेट से नीचे चलती चाहेगी, या फिर मैनेजर छे से सुपर्वाइजर, सुपर्वाइजर से सब्सुपर्वाइजर या, तो इसी सरंखला का सक्ती से पालन किया जाना चाहिए अगर भीच में को Troy स्टेप में सो गया तो उत्तरदाइत तव जिम्मेवारी इतियादी जो ये हमारे सबसे जुरूरी जो हो स्टेप होते हैं वो में सोते चले जाएंगे अवशक्ता पड़ने पर समानस्तर के करमचारियों से ही समतल संपर्क किया जाना है समानस्तर मतलब टीचर टीचर अगर सम है तो उन से आपस में संपर्क किया जा सकता है कि एक टीचर को बता दिया कि आप अपने साथियों को बता देजिए तो इस परकार से किया जा सकता है जिसको समतल संपर्क हम कहते हैं फाइदा क्या होगा इसे सूचनाओं को विवस्तित परभाव होगा विवस्तित का मतलब स साही डंग से सिस्टमेटिक डंग से जो है वो सुचना चली जाएकि किसी के लिए सुचना मिश नहीं हो दूसरा अधिकारों को पूरण आधर से बेहतर संबंद होतें चले जाएंगे जो अधिकारियों जो अधिकार दिये जाए सूचना तो उसका नुकसान ज्यादा हो जाएगा नस्दीक के अधिकार्यों के अंदेखी करने से संबंदों में कटूता आने की वी चांसिस रह जाते हैं कि मुझा नहीं बताया इस परकार की संभावना जो है वो ज्यादा हो जाती है ठीक है चलिए आगले 10 में पर चल कि दिखूं अपढ़नी शुरू कर देते हैं अपने दिमाख की हम बात करें याद करते चले अआ और दिमाग में स्टोर करते चले चले जब एक्जाम में गए तो फिर हम सोचना शुरू गए पढ़ा तो था याद नहीं आ रहा इसकी बजाय कर मार्द्ड से दिमाग में रं नहीं रहा तो उसकी बजाए मैं व्यवस्तित रूप से और करम बद रूप से अगर मैं पढ़ूं तो फिर उस कारे के काम्याब होने के चांसे बढ़ जाते हैं और शक्ता पढ़ने पर संसादनों को खोजने में समय की बरबादी नहीं होगी और दूसरा अनुशाशन भी नुकसान के चल रहा हो कि A से शिरू आने लगाई एक जगह रखेंगे वी से शिरू वाले बी सी से शिरू आने वाले सी इस वरकार जैट तक चला जाता होगा वह दूकान वाला तो क्या आवकार जैसे कोई लेने गया कॉम्बी फ्लैम सी तो सी में वाले रैक में वह शिरू हो जाएका रखी चीज फिर भी मैं यूटलाइज नहीं कर पा रहा और दूसरा आयव ववस्ता हो जाएगी सारा समान में खिंडा दूंगा उसमें उसको डूंडते वे चीज़ों को अगला समता यह सिदान बताता है कि परबंदगों को अपने अधिनस्तों अपने अधिनस्तों का मतलब जो मेरे अंडर में जो परबंदग के अंडर में कारे करें के साथ वेवार करते समय न्याय और उदारता का परदर्शन करना चाहिए ये सब को बराबर मानवता की नजर से मानवता पुरण विवार जो है वो सभी हजने नस्तों के साथ में करना चाहिए इससे क्या होता है करमचारी संतुस्ट रहते हैं और एकुशल करमचारी कुशलता प्राप्ति का प्रयास करने लग जाते हैं एकुशल कौन सा है जिसको कार कम करना आता है वो लापरवाई ज्यादा करने लग जाएंगे अगला परबंद का सिधानत जो है वो बारवां वो है करमचारियों में स्थाहित्तव ये बड़ा जरूरी चीज़ है परबंद की दृष्टी से करमचारियों का दिन परते दिन बदला जाना एहित कारी होगा बह वो समझने और अच्छे परकार से करने का समय आया मैंने करमचारियों का जो है वो कारिया बदा दिया उससे क्या होगा जो है वो नुकसान होता चला जागा तो इस सिधानत के इंसर करमचारियों में स्थाहित्तव बना रहना चाहिए ताकि कारे विवस्तिक रूप से चलता रहे होगा क्या इसे करमचारियों के विश्वास में वरिधी होगी दूसरा संस्ता के साख में भी वरिधी होगी ना कर पाया जो करमचारियों में ऐ विश्वास का वात अब रहना जाएगा और संस्ता में साख में कमियानिक शिरू हो जाएगा फिर उसके बाद हमारा तेरवा जो सिधान्त है वो है पहल शम्ता, इनिशियेशन पहल शम्ता से भी प्राय अपने विचारों को परकट करते हुए कारे की शम्ता से है करमचारियों को अपने विचार परकट करने की भी हमें सोधनतरता देनी चाहिए इस सिधान्त के अनुसार प्रबंदकों को अपने करमचारियों को अब करमचारियों में अधिकारों के सीमा और अनुशाषन के अंतरगत रहते हुए, किसी भी कारिये को करने या नेरने लेने में पहल करने की भावना को उत्रेजित करने है, मतलब उसके अधिकार उतर दाई तो फिक्स कर दिये उसके बीच में वो अपनी बात रखने का उसको फ्रीडम दे तकि एक्टो उसके अंदर जो है वो कारिय को और ज्यादा अच्छे करने की भावना जो है प्रेजित होगी दूसरा करमचारियों के सोच शक्ति में बर्दी होगी करमचारियों क्या निर्ने को लागू करने में भी सयोग रहेगा जब हम करमचारियों निर्ने को लागू करेंगे तो उसमें भी उनका सयोग मिलेगा ना कर पाए तो करमचारियों के सोच में कमी आ जाएगी वो सीमित रहेंगे, जो बताए जाएगा उतना ही करेंगे उनके दिमाग में और अच्छा आ रहा होगा तो वो बताएगे और फिर करमचारियों का अंदर जब हमें निर्ने को पुलागो करने तो उनके सहयोग लेने में भी हमें समस्या का सामना करना पड़ साकता है और हमारा चोधुआ और आखरी सहयोग की भावना इस सिधान के अनुसार परबंदकों को लगातार करमचारियों में टीम भावना विक्सित करते रहना चाहिए भईया मेलदुल कर कारिय करो एक दूसरे की हल्प करो इस परकार से बार-बार उनको उट्साइद करते रहना चाहिए जिससे क्या होगा टीम भावना से कारिय करने की एक तो उनको परेणा मिलेगी दूसरा हमें उदेश्य परापत करने में असानी रहेगी नहीं कर पाए इसे योग की भावना विक्सित तो टीम भावना तो खतमी हो जाएगी और उदेशय अप्राप्ति करने में कठनाया नहीं मिलेंगी तो इस चोदा के चोदा सिधान्त जो है वो हमें अच्छे से याद करने है अग्जाम में आने के बहुत ज़्यादा चांस जिनके रहते हैं प्लस चुका पेपर अभी हर्याना बोर्ड ने अभी लिया नहीं है बिजनस के डिकर तो इस वाले प्रबंद के 14 सिधान्तों को अच्छे परकार से याद कर रहे हैं इस परकार के सिधान वाक्सर पेपर में आ जाया करते हैं पिछले 3 साल के पेपर उठा के देखिए उनमें जरूर जो है वो इस परकार के फ्रशन पूछे गए हैं एक उधारण दे देता हूँ ऐसे परकार से ये सारे के सारे आए हैं जैसे कि साइकल निर्मान से ले रहते हैं, एक व्यक्ति जो है वो सरफ घंटी बना रहा है, एक व्यक्ति रिम को त्यार कर रहा है, एक व्यक्ति जो है वो हैंडल बना रहा है, एक व्यक्ति गदी बना रहा है, एक व्यक्ति टायर बना रहा है, तो क्या हुआ हुआ कि उनके का कारिये को लगातार करते चले जाएंगे, वैसे वैसे वो कारिये शमता प्राफ्ट करते चले जाएंगे. तो बच्चों, कैसी रही आज की ओनलाइन क्लास? उमीद करता हूँ आप सबने ध्यान से सुनाओगा. आज हमने ओन नाइट करास में हैंरी फ्योल के परबंद के 14 सिधान्तों के उपर चर्चा की तो हमें ये 14 सिधान्त याद रखने हैं आप सब का धन्यवाद